क्या पीएमओ के किसी भी अफसर को यूँ इस तरह जेड प्लस सिक्योरिटी मिल जाएगी? आप सोचिए किस तरह के व्यक्ति को यह सुरक्षा दी गई और किस स्तर से यह निर्देश आए, यह जानना बहुत आवश्यक है। यह व्यक्ति जब पकड़ा गया तो इनके वकील क्या कहते हैं कि भाई इनके साथ दो लोग और थे जिन्हें छोड़ दिया गया। कौन थे भाई ये दो लोग और छोड़ कैसे दिया गया? पुलवामा में आरडीएक्स कैसे पहुँचा, यह सवाल का जवाब आज तक हमें मिला नहीं है। 40 जवान शहीद हुए, उनकी शहादत को हम यूँ भूल नहीं पाएँगे। यह किसका गेम था? कौन इस गेम का डायरेक्टर था? क्यों डीएसपी देविंदर सिंह को जाने दिया गया? क्यों नहीं उसके खिलाफ जाँच हुई? ये राष्ट्रीय सुरक्षा के साथ खिलवाड़ किसकी अनुमति से, किसकी निर्देशन से हो रहा था? आज जो कहानी मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ वो गुजरात के एक ठग की कहानी। तो गुजरात के इस ठग को आप लोगों में से कुछ साथियों ने पीएमओ का ठग भी कहा है। छोटा सा वीडियो आपको दिखाएँ। टी शर्ट पे पढ़िए क्या लिखा है, दिख रहा है ना? ये भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता जो उनकी है वो, ये जो फटका इन्होंने बीजेपी का पहना हुआ है वो, ये कश्मीर में जब ये जाते हैं तो धन्यवाद देते हैं MODI जी को कि MODI जी आपने मुझे मौका दिया मिशन कश्मीर डेवलपमेंट में भागीदार बनने के लिए। ये MODI जी की किताब कश्मीर में वो लोगों को बांट रहे हैं, वहाँ के रसूखदार लोगों को। ये इनका कार्ड है, रोकिए इस पे, 34 मीना बाग फ्लैट्स, पता लगा लीजिएगा किसके नाम पर है। तो आप पूछ सकते हैं कि ये विजिटिंग कार्ड तो जिनको वो देंगे सिर्फ उन्हीं को मालूम पड़ेगा, लेकिन मैं इनका Twiter हैंडल देख रहा था, तो मुझे भी फॉलो करते हैं, मैं नहीं फॉलो करता इन्हें। तो Twiter हैंडल पे बायो के नीचे जनाब ने लोकेशन डाली हुई है, पिंड लोकेशन डाली हुई है, उसमें भी यही एड्रेस है, 34 मीनाबाग फ्लैट, नई दिल्ली 110001। आगे बढ़िए, ये 26 जनवरी को देखिए, ये उनका परिवार है, परिवार के मुखिया भी हैं यहीं। आप कहेंगे मैं किसके लिए बोल रहा हूँ, तो मैं तो kiranpatel के लिए बोल रहा हूँ। किसके साथ हैं? जेपी नड्डा जी के साथ हैं। आगे बढ़िए, बढ़िए साहब आगे। ये देखिए, ये पढ़िए आप, राष्ट्र प्रथम परिवार। ये मामला बहुत गंभीर है, राष्ट्र की सुरक्षा की दृष्टि से बहुत गंभीर है। राष्ट्र के सर्वोच्च पद पर आसीन व्यक्ति के नाम का दुरुपयोग यूँ इस तरह से हो, सरेआम हो, सार्वजनिक स्तर पर हो, लगातार हो रहा हो, उसको कोई रोक नहीं रहा हो, उसकी तरफ या तो ध्यान नहीं है या ध्यान है और फिर भी ध्यान नहीं है, बहुत गंभीर मामला है। जब देश की सरकार, देश के प्रधानमंत्री, देश का कैबिनेट का आँख, नाक, कान, दिल, दिमाग, जिगर, तन, मन, धन, सब कुछ प्रधानमंत्री के एक दोस्त को बचाने में सर्पण, एकदम अर्पण कर दिया गया, समर्पण है टोटल, तो नाक के नीचे क्या हो रहा है, पीएमओ की नाक के नीचे, गृह मंत्री की नाक के नीचे क्या हो रहा है, उनको कानों कान खबर नहीं है। क्यों? क्योंकि जनाब 18-18 घंटे जाग के अपने दोस्त को बचाने के लिए संघर्ष कर रहे हैं। 18-18 घंटे, वो तो 18 घंटे तो पिछले साल की बात है, सुना अब 20-20 घंटे हो गया। यह स्थिति है देश की सरकार की। यह जम्मू कश्मीर ऐसा संवेदनशील इलाका इस देश का, इस विश्व का, वहाँ एक हफ्ता नहीं, एक दिन नहीं, एक महीना नहीं, 5 महीने से लगातार एक आदमी सुरक्षा बलों के साथ धोखाधड़ी कर रहा हो और जनाब को खबर ही नहीं है, साहिब को। सवाल यह उठता है, यह है आपका सूचना तंत्र, यह है आपका इंटेलिजेंस मैकेनिज्म, जिसको 5 महीने लग गए ये पता लगाने में कि आपके नाम का दुरुपयोग संवेदनशील इलाकों में हो रहा है। ये भाई साहब जो हैं जेड प्लस सिक्योरिटी लेकर कश्मीर में घूम रहे हैं, प्रधानमंत्री के कार्यालय का कार्ड छपवा कर कश्मीर में घूम रहे हैं, आईएएस अधिकारियों को हुड़की दे रहे हैं, लोगों की ट्रांसफर पोस्टिंग्स की बातें कर रहे हैं और ऐसे संवेदनशील इलाकों में जाते हैं जहाँ सिविलियंस का जाना अलाउड नहीं है, सिविलियंस को वहाँ नहीं जाने दिया जाता। मैं और आप नहीं जा सकते, आप तो प्रेस कार्ड है तो भी नहीं जा सकते अनुमति के बगैर। उरी के जो हमारे जो पीओके के साथ जो एक लिंक करता है पुल, उस पुल तक पहुँच गए साहब। 5 स्टार होटल ललित, अभी आप लोग सब आए थे कश्मीर में तो आपने देखा था ललित कहाँ है। एकदम सुरक्षा की दृष्टि से बहुत ही संवेदनशील इलाके में यह होटल है जहाँ इनको ठहराया, ठहराया जाता है।
वेरीफाइड Twiter हैंडल तो चलो आजकल मिल ही जाता है, उससे वो लगातार वीडियो डाल रहे हैं, अपने फोटो डाल रहे हैं, सिक्योरिटी जो उनको मिली हुई है उसकी फोटो डाल रहे हैं, लेकिन साहब को खबर ही नहीं है। साहब तो बिजी हैं, साहब किसी और को बचाने में बिजी हैं, देश को थोड़ी बचाना है उन्हें। सवाल मैं उठाऊं उससे पहले मैं आपको यह बता दूँ कि जेड प्लस सिक्योरिटी होती क्या है। आप जानते हैं, फिर भी मैं आपको बताना चाहता हूँ जेड प्लस सिक्योरिटी का अर्थ क्या है। 55 लोग आपको मिलते हैं जेड प्लस सिक्योरिटी में, 55। इसमें से 10 एनएसजी कमांडो होते हैं, ये आपकी जानकारी के लिए बता दूँ। 10 आर्म्ड स्टैटिक गार्ड्स होते हैं, 6 पीएसओ राउंड द क्लॉक मिलते हैं, 24 सिपाही मिलते हैं, 2 एस्कॉर्ट्स राउंड द क्लॉक जो गाड़ी आगे चलती है, 5 वॉचर्स जो नजर रख, निगरानी रखने के लिए 2 शिफ्ट्स में 5 मिलते हैं, एक इंस्पेक्टर या सब इंस्पेक्टर, 6 फ्रिस्किंग और स्क्रीनिंग पर्सनल जो कोई भी मिलने जाएगा इस भाई साहब से, इनसे जो कि अपने आप को पीएमओ का बताते हैं, उनकी फ्रिस्किंग करेगा कि कहीं वो वेपन तो नहीं ले जा रहे या कोई ऐसा हथियार तो नहीं ले जा रहे। 6 round the clock trained drivers, 5 bullet proof vehicles, 5 bullet proof vehicles. इन सब का मंथली खर्चा अगर हम निकालें तो लगभग 33 लाख। और ये जेड प्लस सिक्योरिटी आज की तारीख में इस देश के 40 लोगों को मिली हुई। ये महत्वपूर्ण तथ्य हैं जो आप सबको जानने चाहिए। आपको मालूम है कि किस किस से इन्होंने सिक्योरिटी वापस ले ली थी। हमारे Congress के भी कई नेता थे, उनसे जेड प्लस वापस ले ली कि साहब आपको जरूरत नहीं है। अब हमें समझ में आ रहा है जरूरत किसको है, क्यों ली वापस। मान लेते हैं एक मिनट के लिए, हालाँकि ये गलत है, इस आदमी ने धोखाधड़ी की है, लेकिन चलो एक मिनट के लिए मान लेते हैं कि ये वाकई पीएमओ का था, मान लेते हैं हाइपोथेटिकली। क्या पीएमओ के किसी भी अफसर को यूँ इस तरह जेड प्लस सिक्योरिटी मिल जाएगी या मिलनी चाहिए? क्या मिल सकती है? ये तीन अलग-अलग सवाल हैं। क्या मिलनी चाहिए, क्या मिल जाती है, क्या मिल सकती है? नियमानुसार क्या मिल सकती है, परंपरानुसार क्या मिल जाती है?
ये जानना आवश्यक है देश के लिए। हमारे सबके पैसे तो खर्च हो ही रहे हैं। आप सोचिए किस तरह के व्यक्ति को यह सुरक्षा दी गई और किस स्तर से ये निर्देश आए, यह जानना बहुत आवश्यक है। क्योंकि जो आदमी सरेआम प्रधानमंत्री को धन्यवाद दे रहा है Twiter से, और उसका Twiter हमने सुना है कि इस देश में 24 घंटे सरकार का एक अंग काम करता है, सरकार का या रूलिंग पार्टी का, वो है आईटी। तो वो तो निगरानी रखते ही होंगे कि कौन प्रधानमंत्री के नाम से क्या कर रहा है। रखते हैं, रखते क्या होंगे, रखते हैं। उन्हें नहीं मालूम पड़ा क्या हो रहा है, और अगर मालूम पड़ा तो क्या पांच महीने तक किया उन्होंने, बताएं जरा। जेड प्लस सिक्योरिटी बिना दिल्ली से कोई कम्युनिकेशन गए कैसे मिली? सरकार वहां किसकी है, वहां किसका शासन चलता है, क्या वो गृह मंत्रालय से सीधे सीधे संबंधित शासन है या नहीं है, ये तो सबको मालूम है। फिर भी किसी को जेड प्लस सिक्योरिटी मिल रही है तो या तो गृह मंत्री जी की नजर है ही नहीं, जो हो रहा है होने दीजिए, हमारा तो एक ही काम है, बार बार साबित करना कि हम चाणक्य हैं। सरकार में क्या हो रहा है, गृह मंत्रालय में क्या हो रहा है, कश्मीर में क्या हो रहा है, हमें कोई मतलब नहीं। हो सकता है इनका यही रवैया हो। अब ये व्यक्ति जब पकड़ा गया तो इनके वकील क्या कहते हैं कि भाई इनके साथ दो लोग और थे जिन्हें छोड़ दिया गया। कौन थे भाई ये दो लोग और छोड़ कैसे दिया गया? प्रधानमंत्री के नाम का दुरुपयोग हो रहा है, आपने छोड़ दिया, ये चल क्या रहा है? 2019 की 14 फरवरी हम भूले नहीं हैं। पुलवामा में आरडीएक्स कैसे पहुंचा, यह सवाल का जवाब आज तक हमें मिला नहीं है। 40 जवान शहीद हुए, उनकी शहादत को हम यूं भूल नहीं पाएंगे। उसी कश्मीर में ठीक पांच साल बाद, ठीक चुनाव से पहले ये क्या हो रहा है? फिर पूछता हूं, ये कौन से टूल किट का हिस्सा है? हम नहीं भूले हैं कि किस तरह से डीएसपी दविंदर सिंह आतंकवादियों को लेकर जा रहे थे, उन्हें जब रोका जम्मू कश्मीर की पुलिस ने तो उन्होंने क्या शब्द इस्तेमाल किए थे, गेम मत बिगाड़ो। ये किसका गेम था? कौन इस गेम का डायरेक्टर था? क्यों डीएसपी दविंदर सिंह को जाने दिया गया? क्यों नहीं उसके खिलाफ जांच हुई? ये देश जानना चाहता है। पुलवामा, डीएसपी दविंदर सिंह और अब ये ठग जो अपने आप को पीएमओ कहो, मैं ठग तो बहुत हल्की भाषा में बोल रहा हूं, बहुत कम माइल्ड वे में इसको बोल रहा हूं। ये राष्ट्रीय सुरक्षा के साथ खिलवाड़ किसकी अनुमति से, किसकी निर्देशन से हो रहा था? क्या ये भी कोई गेम बिगड़ गया? जैसा कि डीएसपी देविंदर सिंह ने डांटते हुए जम्मू कश्मीर की पुलिस के डीआईजी को बोला था कि अरे क्यों गेम बिगाड़ रहे हो, क्या गेम था?